हमारा ये पाइप, अरजुन, नौलवो और योगो के सभी मॉडल में फिट होगा तो अब पाइप सेट की जानगारी से शुरू करते हैं हमारा पाइप तीन ताइप के सेट में उपलब्ध है जिसमें ये पहला सेट है इस पाइप सेट में पाइप के साथ बेंजू बोलेट, तो डाउंटी सेट, फीमेल वाल्व रेस्ट क्याप और क्लेप आता है वैसे ही दूसरे पाइप सेट में फीमेल वाल्व के साथ मेल वाल्व आजाता है हमारे तीसरे पाइप सेट में में फीमेल वाल्व के बदले रिलीस कपलर आता है जिसे हम पुश्टाइट कपल भी कहते हैं तो चलिए अब हम देखते हैं कि पाइप फिटिंग कैसे करें जैसा की वीडियो में दिखाया गया है सबसे पहले हम बैंजू बोलेट और डाउंटी सील को पाइप में लगा कर उसे हाइड्रॉलिक बॉडी में कसलेंगे पाइप और ट्रॉली को जोड़ने के लिए रिलीस कपलर का इस्तिमाल कर रही है जिसे हम पुश्ट टाइट कपलर भी कहते हैं इस कपलर को पाइप की नट में लगा कर टाइट करें जैसा कि आप वीडियो में तेक्स शक्ते हैं कि ट्रॉली को लगाने और जोड़ाने के लिए पुश्ट टाइट कपलर का इस्तिमाल कैसी कर शक्ति है आप ट्रैक्टर और ट्रॉली को जोड़ने के लिए पुश्ट टाइट कपलर के बदले फीमेल रिवाल को भी इस्तिमाल कर शक्ति है हमने यहाँ पर पाइप सपोर्ट के लिए क्लेप दिया है जिससे पाइप में वाइबरिशन आए हम जब पाइप को हाइडरॉलिक बॉड़ी में लगाते हैं तो उसमें एर होता है इसको निकालना बहुत जरूरी है वरना यह एर की वज़े से फीमेल वाल्व में लिकिज हो सकता है आपको सिर्फ फीमेल वाल्व पर मेल वाल्व को लगा कर निकालना है जिससे पाइप में रही एर निकल जाएगी और लिकिज होने के चांसिस कम हो जाएगे आप यहाँ पर तेख सकते हैं कि हमारा पाइक सेट आराम से फिट हो गया है यह पाइक हमने यह वो 575 भू लगाया है